ये पत्रकारों का सम्मान हैं, ये जो बॉयकॉट करके आप सम्मान दिखा रहे हैं डिमोक्रसी का, ये आज पूरा विश्व देख रहा है, पूरा हिंदुस्तान देख रहा है और मित्रों, आप सब पत्रकार बैठे हैं यहाँ पर, और आपके माध्यम से और टीवी के कैमरे क माध्यम से मैं करोडों पत्रकारों से आज सवाल पूछता हूँ, क्या ये जो 14 नाम लिखे गए हैं, ये बॉयकॉट के नाम है या ये टार्गेट लिस्ट है, क्या इनको केवल बॉयकॉट किया गया है या इनको टार्गेट करने के लिए इनके नाम जारी किये गए हैं, मैं सवान पूछता हूँ यह हिट लिस्ट है कुछ हैसे पत्रकार हैं जो डिबेक नहीं करते हैं आप उनमें गेस्ट भेजेंगे ही कैसे तो उनके नाम क्यों रखे गए हैं, टार्गेट करने की, F.I.R. डालेंगे, आपको छोडेंगे नहीं, आपको मसल के रख देंगे, और आप बताइए एक पॉलिटिकल पार्टी के कारेकरता होते हैं, अब मैं कांग्रेस के लिए या उनके पार्टी के लिए कहूंगा नहीं क लाको कारेकरता है, आजारों तो हैं, कुछ सव तो हैं ही, आपके कारेकरता कल अगर इस हिट लिस्ट में जिनके नाम दिये गए हैं, उनके साथ दुर्विवार करें, उन पर हमला कर दें, क्योंकि आपने लिस्ट जारी की है बकाइदा, कि ये नफरती पत्रकार हैं, और प इसको बॉयकॉट का लिस्ट का दाचित नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा, इस वाजए हिट जॉब दन भाई हिट लिस्ट रिलीस्ट पाइदे कॉंग्रस पाटी और इंडिया लाइन्स, ये एक हिट जॉब है, और मुझे लगता है, इसे सारे पत्रकार फेटर्निटी को में तो देव मालिया बागशी नामा के पत्रकार परसो ही शायद गिरफतार भी हुए, केवल इस कारण से गिरफतार हुए है क्योंकि उन्होंने सचाई दिखा लिए, किस-किस को बॉयकॉट करेंगे, राहुल जी, सोनिया जी किस-किस को बॉयकॉट करेंगे, चन दिनों प राक्षस है, जो मोदी को वोट देती है, जो बीजेपी को वोट देती है, वो राक्षस है, उसका बॉयकॉट होना चाहिए, इवियम तो पहले से ही खराब है, इलेक्शन कमिशन तो बिख चुका है, जुडिशियरी और सुप्रीम कोट इनके जजों को भी छोड़ा नहीं गया है, राम मंदिर का जज्जमेंट जब आया, तो इनके प्रवक्ताओं ने जजेश के खिलाफ क्या क्या कहा है, ये तो पब्लिक डोमेन में है, जजेश को छोड़ा नहीं गया है, कौन सा ऐसा इंस्टिटूशन है भारत वर्ष में, जिस इंस्टिटूशन के खिलाफ, क भाई कोट भी जिन्दाबाद है, इलेक्शन कमिशन भी जिन्दाबाद है, सुप्रीम कोट भी जिन्दाबाद है, केवल अगर किसी से नहीं हो पा रहा है, जिसको बॉयकोट वाकई करना चाहिए, कॉंग्रेस पार्टी को तभी उसका कुछ कल्यान होगा, उसका नाम पूरे दुनिया को बॉयकोट करने चले है, पत्रकार भी जिन्दाबाद है, वो भी अपना काम कर रहे हैं, हरे नेता में दम नहीं है भाईया, बॉयकोट किसको करोगे, जन्ता को बॉयकोट करोगे, सुप्रीम कोट करोगे, पत्रकारों को बॉयकोट करोगे, टीही को बॉ और मुझे एक प्रश्ण वो अवार्वापसी गैंग और जो मुंबत्ती वाले हैं उनसे भी पूछना है कि आज शाम को कहीं मुंबत्ती ये सुलगाएंगी या ने ये अगर हमारे तरफ से कोई लिस्ट जारी हो गई होती तो मार्केट में मुंबत्ती कम पड़ जाती है ब्लैक में मुंबत्ती विक्री हो रही होती है सारे मुंबत्ती कर से खरीद के भूंग रहे होते हैं लगत एक भी मुंबत्ती खरीदी गई है यह नहीं सच में यास्तिका पर चाहिए मतलब इस प्रकार की अभद्रता मैंने आज तक नहीं देखिया आँ सोच के देखिये यह सब जो सिलेक्टिव आउट्रे एक भी मुंबत्ती इन्होंने खरीदा है या नहीं खरीदा है मैं जानना चाहता हूं यह आवार्ड वापसी गैंग एक अवार्ड वापस करें गुंते मैं आज स्री रामचरित मानस को पोटासियम साइनाइड बता दिया कि यह पोटासियम साइनाइड है एक शब्द नहीं निकल रहा है इंके मुह से किसी कि लिस्ट जारी करने वालों कि यह आप इस मंत्री को आप बॉयकॉट करेंगे या नहीं करेंगे राउल बाबा जहां भी फॉरन कंट्री में है जवाब दीजिए यह आपने पत्रकारों को तो बॉयकॉट कर दिया यह जो चंदर शेखर जी हैं जो कह रहे हैं कि रामचरित मानस यह पोटासियम साइनाइड है यह जार है आपने हिम्मत है उस पॉलिटिकल पार्टी को और उसके इस नेता को सैफुद्दिन सोज जो बोल रहा है आतंकवादियों के मन के अंदर क्या चल रहा है उसे हमें पढ़ने क्या बचकता है इस सैफुद्दिन सोज को राहुल गांधी सोनिया गांधी बॉयकॉट करने की हिम्मत रखते हैं क्या हिम्मत है तो दिखाईए जो पत्रकार G20 और भ जानी में धकेल दिया उसको लेकर दिगवजय सिंग तीन दिन नहीं सोय थे आतंकवादी वो बाटला हाउस में मर गय थे तीन उसमें सोनिया गांधी जी रो रो के बेहाल हो गई थी इनका हाल तो यह है आतंकवादियों के साथ खड़ा होना है उनको बॉयकॉट नहीं करना है बाटला हाउस वाले आतंकवादियों को देखकर के सोनिया गांधी उनके डेड़ बॉडी इसको रो दी तो सो नहीं पाई थी कि मैंने कह रहा हूं नहीं के निता जल्मान पुर्शीद ने का कि सोनिया गांधी कुड नॉट स्लीप ट्री नाइट्स को तीन बेचारे आतं करना है बॉइक को आप करिए देश की जनता जब आपको बॉइक को करेगी तब आपको समझ में आएगा बहुत-बहुत धन्यवाज कोई प्रशन हो तो अवस्ति ने वी इंडी अलायंस वाले हैं इन सब के अंदर हिंदू धर्म के लिए जो जहर भरा हुआ है उनके हर वाक्य में ये विचह दिख रहा है वरना आप सोचिए कोई ये बोल सकता है कि हिंदू धर्म डेंगू है कोई ये बोल सकता है कि हिंदू धर्म मलेरिया है कोई ये बोल सकता है कि हिंदू धर्म एड्ज है ऐसे शब्दों का तो प्रयोग ये रोज-रोज कर रहे हैं उस राम के नाम को जहर बताना, इतनी हिम्मत जो लोग रखते हैं, वो इस देश के ही मूल आस्था पर सवाल करते हैं, उस पर चोट करते हैं, इसमें तो कोई दोमत ही नहीं है, उनका पूरा जंता बैकोट करेगी, आप देखिएगा, उनका लिस्ट भी ने निकल सकता, इतना करते हैं, आम आदमी पाटी के बारे में तो सवाल पूछिए ही मत, यह आम आदमी पाटी वो पाटी है, यह तो अभी 14 की लिस्ट निकलिये, उन्होंने तो 24 की लिस्ट निकाली थी बॉयकॉट करने की, लालू प्रशाद यादा उसमें नंबर वन थे, कि सबसे बड़ा भर कर बोल रहे हैं कि BJP खराब है, आप सोची उस आम आदमी पाटी पे, यह सारे पाटी को देखिए, मतलब यह मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, इंडिया लाइन्स क्या कर रहे हैं, यह पहले आम आदमी पाटी को बॉयकॉट कर रहे थी, महमता बेनर जी अधिरंजन चौधरी को बॉयकॉट कर रहे थी, अधिरंजन चौधरी महमता बेनर जी को बॉयकॉट कर रहे थे, वहां पर पंजाब में आमादमी पाटी बोल रहे थी, हम कॉंग्रेस को घुसने नहीं देंगे, यहां पर नितिश कुमार और आर जेडी में 36 का आखडा चल रहा था, य आज ही सब एक होके बोल रहे हैं, पत्रकार को बॉयकॉट कर रहे हैं, कोई जमीर ही नहीं है इनका, यह क्या करते रहते हैं, यह सब को बॉयकॉट करके अपने लिए सक्ता का सौटकॉट ढून रहे हैं, धन्यवाद में, यहां दिया है,